एक बिजनेसमेन कपल से एक लटकी को बाई करना चाहता है इसके बात क्या होता है? यह आज की मुवी की स्टोरी है आपके पास अगर बहुत सारे पैसे होगे तो क्या आप किसी को भी बाई कर सकते हो? क्या दुनिया में सब कुछ सेल के लिए होता है? आज की मुवी में आपको एक्स्प्लिने से वाला है उसका नाम है इंडिसेंड प्रोपोजल इस मुवी का एक्स्प्लिनेशन जैसे आगे बड़ेगा तो बहुत सारी चीज़े आपको गलत लग सक मुझे लगा था कि हम दोनों इन्वीजिवल है डायाना हमसे खेती है कि अगर आप किसी को पैर करते हो तो उसको आपको छोड़ देना चाहिए अगर ओगूम फिरकर फिर से आपस आपके पास आजाए तो आपकी हो जाती है अगर नहीं आई तो फर्स प्लेस में आपकी थी ही नहीं हमें आप इन दोनों की स्टोरी पता चलती है डायाना और डेविड दोनों बचपन से एक साथ थे डायाना और डेविड जब हाई स्कूल में थे तब इन दोनों का पैर हो गया था इनके पैरन्स इने मना कर रहे थे पर भी इन दोनों ने शादी कर ली थी अब रेजन में डेविड एक आर्किटेक बन चुका है वो एक फर्म में जॉब करता है और डायना एक एजेंट है वो घर सेल करती है डेविड और डायना को एक ड्रीम हाउस चाहिए होता है इसके लिए डेविड उसके डिजाइन पर हमेशा काम करता रहता है एक ना एक दिन एक अच्छी से लायन भाय करकर वो एक घर बनाने वाले होते है डायाना डेविड के पास आती है और उससे पुछती है क्या मैंने तुम्हें कभी बताया है कि मैं तुमसे प्यार करती हूँ डेविड कहता है कि नहीं यह कहती है मैं करती हूँ ब्यूटिफुल कबल हमें यहां दिखता है नेकसिन में हम देखते हैं कि डायना हमसे बात करी है डेविड आर्किटेक्चर है इसी वज़े से वो मुझे दुनिया को अलग तरीके से देखना सिखाता है बहुत बार मुझे तो पता ही नहीं होता कि हम देख क्या रहे है पर डेविड मुझे इस दुनिया की ब्यूटि समझाता है नेकसिन में हम देखते हैं कि डायना को एक क्लायन पसना आई है अभी-अभी उनका ओफेस में सेल करने के लिए आई हुई है डायना हॉस सेल करती थी पर कोई हॉस बाही नहीं कर रहा था अब बहुत सारे मंज गुजर चुके है तो इसलिए ये लैंड का पेमेंट नहीं दे पाए अब बैंक इस लैंड को सीज करने वाली है पर इसका जो इंटरेस्ट था ये इनको घर बेच कर देना पड़ेगा ये बहुत जाता ट्रबल में होते है अगर इनोंने जल्दी से जल्दी इंस्टॉल्मेंट पेनी की तो इनका सब कुछ जा सकता है डायना टेंशन में होती है और डेविट से पूछ रही होती है कि अब हम क्या करेंगे डेविट केता है कि वरी मत करो मैं कुछ भी करूँगा कार चलूँगा कही भी जॉब ले लूँगा पर हम पेमेंट कर देंगे इंस्टॉल्मेंट देने के लिए डेविट को अपने फादर से भी पैसे लेने पड़ते हैं एक दिन जोब ये सोया होता है तो इसे एक आइड़ आता है डायाना और डेविट दोनों कसीनों में आ जाते हैं यहाँ पर वो पैसे जी सकते हैं ये उसका आइड़ आ होता है डायाना कसीनों में जो शॉप्स होते हैं ये देख रही होती है डायना इस शॉप्स में से कुछ टॉफिस चुराती है तो ये जॉन देख लेता है जॉन एक बड़ा सा बिजनेसमैन होता है ये एक बिलिनियर होता है जॉन ही देखता है और उससे देखकर वो आसता है इसके बाए डायना अलग शॉप में जाती है वो आएक अच्छा सा ड्रेस होता है जो ट्राय कर रही होती है ये उपर से ही से पहन रही होती है तो जॉन उसके पास आता है वो कहता है कि तुम्हें अगर ये अच्छा लगता है तो इससे बाए करना चाहिए ये तुम्हें बहुत ही सूट करता है डायना कहती है मैं इसे अफोर्ट नहीं कर सकती है जॉन कहता है कि मुझे तुम्हारे लिए बाय करने दो मैंने तुम्हें देखा तो मुझे बहुत ही अच्छा लगा है डायना कहती है कि ये ड्रेस सेल के लिए होगा मैं सेल के लिए नहीं हूँ इसके बाद वो डेविड के पास आ जाती है डेविड बहुत सारे पैसे हाथ जीत रहा होता है डेविड और ये दोनों बहुत ही खुश होते है पर जॉन हमेशा इन्हें देख रहा होता है रात में डेविड सब पैसे calculate करता है वो conclude करता है कि सिर्फ 2 गंटे अब उन्हें खेलना पड़ेगा अगर इस तरह से वो जीतते रहे तो बहुत सारे पैसे ही नहीं मिल जाएंगे इन्हें लोन के बारे में कोभी वरी करनी की ज़रूद नहीं पड़ेगी डेविड को कहती है वो तुमसे बहुत प्यार करती हूँ डेविड कहता है कि मुझे पता है डेविड कहती है अगर हमारे पास पैसे भी नहीं है तो भी मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ इसके बाद यह दोनों intimate हो चुके है यह हमें दिखता है अब अगले दिन डेविड और डायाना खेल रहे हैं यह हमें दिखता है यह खेलते खेलते बहुत सारे पैसे अब लूज करते थे इन्होंने अपने साथ 5000 डॉलर्स लाए होते हैं पर यह भी अब कम हो जाते हैं इन्हों decide किया था कि इसके नीचे हो नहीं जाएंगे इन तोनों को अभी भी लग रहा होता है कि अगर इस 5000 डॉलर्स को उन्होंने पेट कर दिया तो फिर से वो पैसे जीच सकते हैं अभी coin toss करते हैं यह coin इनकी favor में नहीं होता फिर भी decide करते हैं कि वो casino में खेलेंगे यह फिर से खेलते हैं और सब कुछ पैसे lose करते थे हैं जब यहां से जा रहे होते हैं तो एक table के पास बहुत सारी भीड होती है हम देखते हैं तो इस table पर John खेल रहा होता है डेविड भीड में से एक आदमी को पुछता है तो एक कहता है कि बहुत बड़ा गेम यहां चल रहा है ज़ान अभी अभी million dollar हार गया होता है ज़ान जब डेविड को यहां देखता है तो उनसे पुछता है कि क्या डायनो को तुम मुझे दे सकते हो लग के लिए उसे वो टेबल के पास बिठाना चाता है डायना मना करी होती है पर डेविड केता है कि यह ठीक है कोई प्रॉलम नहीं है जब ज़ान डायने के साथ खेलता है तो यह पत्ते खेल रहे होती है यह पत्ते भी वो हाल जाते है जॉन डायने से पुछता है क्या तुम्हें गेम पसंद नहीं है डायने कहती कि मैं गेम नहीं खेलती जॉन को लगता है कि इसे पसंद नहीं है इसलिए नहीं जीता अब जॉन उसे विली के पास लेकर आता है जिस नमबर वो बेट लगाते है यह नमबर जीच जाता है इस पर इन्होंने वन मिलिन डॉलर्स की बेट लगाए होती है अब कसीनों को बहुत जादा पैसे जॉन को देने पड़ेंगे जॉन अब बहुत ही खुश होता है डायन और डेविड वहाँ से जाने लग जाते है तो बहुत ही बसन आता है थोड़ी तर में जॉन का एक इंपलोई उनके पास आता है जॉन ने डायना के लिए गिफ्ट देया होता है यह उसे वह दे देता है जब डायना गिफ्ट देखती है तो सप्राइस होती है यह फाइध हौजन डॉलर्स का ड्रेस होता है जो पहन रही तो जून को अच्छा लगा था Od CAS के लिए जॉन के पास डेविट और डिदिए लोगना हैं ढ़र्लीड क्षेट करते हैं रात में जॉन और डिविड जब बात कर रहे होते हैं तो जॉन डिविड से बुछते हैं पात सालों में अपने आपको तुम कहा देखना चाहते हो डेविड जोक करता है और कहता है कि अगर मैं मिलिनियर बन गया तो मुझे कोई प्रॉलम नहीं होगी जॉन कहता है कि पैसा सब कुछ नहीं होता अगर पैसों को तुम असाइड में रखो यानि कि तुमारे पास बहुत सारे पैसे है तो तुम क्या करना चाहते हो डेविड कहता है कि तुमारे पास इतने पैसे है क्या तुम सैटिसफाइड नहीं हो जॉन कहता है कोन सैटिसफाइड होता है डायना के थी कि मैं satisfied हूँ जॉन फिर कहता है कि तुम दोनों बहुत ही lucky हो जॉन डायना को कहता है कि तुम बहुत ही lucky हो मेरे पास तुम्हारे जास satisfaction नहीं है मेरे पास पैसे है एक casino से मेरे पास सब कुछ है डेविड कहता है कि लिमीट होता है कि पैसों से तुम क्या क्या बाई कर सकते हो जॉन पुछता है कि मैं क्या नहीं बाई कर सकता डायना कहती है कि तुम लोगों को बाई नहीं कर सकते है रियल इमोशन्स तुम कभी बाई नहीं कर पाऊगे जॉन को लगता है कि पैसों से उसे सब कुछ मिल सकता है वो डेविड से पुछता है अगर मैंने तुम्हें 1 मिलियन डॉलर्स दिये तो क्या तुम डायनों को एक रात के लिए मेरे पास भेज़ दोगे डेविड इस पर सीरता है पर कहता है कि यह नहीं हो सकता जॉन कहता है कि तुम्हें लग रहा है कि तुम्हें कोई पैसे नहीं देगा पर अगर सच सोच में तुम्हें 1 मिलियन डॉलर्स मिल गए तो क्या करोगे डेविड उसे भार में जाने के लिए कहता है इसके बाद जॉन कहता है कि मेरी मीटिंग है और वहाँ से वो चला जाता है रात में हम देखते हैं कि डेविड और डायना इन दोनों को नीन नहीं आ रही होती जॉन ने उन्हें जो प्रोपोस्त लिया है इस पर हो सोच रहे होते हैं ये दोनों एक दूसरे से खेह रहे होते हैं कि इनने नहीं करना चाहिए पर इन दोनों को अंदर से लग रहा होता है कि बहुत ये अच्छी डील है डायना कहती है कि हम दोनों ने एक दूसरे से शादी किये पर इसके पहले भी हम किसी और के साथ थे मैं अगर उसके साथ गई तो यह भी उसी तरह से होगा डेविड को लगता है कि जैसे टाइम गुजरता जाएगा यसे वो चीज़ को भूल जा सकते है अभी डिसाइड करते है कि यह डील वो लेने वाले है डेविड अपने फ्रेंड जो एक लॉयर होता है इसको कॉल करते है इसका फ्रेंड जो है यह भी एक कमी नाई है तो जब डील के बारे में सुनता है तो ओ कहता है यह तुम क्या कर रहे हो कम से कम तुमें 2 मिलियन डॉलर्स मिलने चाहिए इसके बाद हमें एक डील वर्काउट होई दिखती है लॉयर सब कागजात वेकरा बनाते है और जॉन इस पर साइन भी कर देता है इसके बाद शाम में डेविड डायनो को जॉन के पास छोड़ कर वहाँ से चला जाता है डेविड अपने फ्रेंड के साथ होटल में बेठा हुआ होता है पर यह जो सब बात कर रहे है इसमें डेविड का थोड़ा भी मूर नहीं होता यह बहुत जादा डिस्टब हो चुका होता है इसे लगता है कि यह बहुत ही घटिया दिल थी इसे नहीं करने चाहिए थी इसे पस्ता होता है यह भागते भागते जॉन के रूम तक जाता है पर अब डायना और जॉन यहाँ से हिलिकॉप्टर में निकल चुके है डेविड पागलो की तरब पूरे कसीनों में घूमता है उसे क्या करना चाहिए यह कुछ भी समझ में नहीं था जॉन डायना को उसके एक प्राइवेट यार्ट पर ले कर जाता है यहाँ पर उसे एक special race हो देता है डायना जब जॉन के पास deck पर आती है तो जॉन सब lights वेगरा burn कर देता है उसे वो stars दिखाना चाहता है डायना कहती है कि यह जो stars है इनने तुम burn नहीं कर सकते यानि कि वो सब कुछ चीज़े control कर सकता है और बहुत सारी चीजे इसके हाथ में नहीं है जॉन फिर डायना से कहता है अगर तुम मेरे पास होती तो मैं कभी भी डील नहीं करता किसी भी चीज के लिए मैं तुमें छोड़ता नहीं डायना कहती है कि तुम डेविड को जज नहीं कर सकते यह deal तुमने ही offer की थी John कहता है कि तुम मुझे बहुत ही पसंद हो इसलिए मैंने सब किया था इसके बाद हमें दिखता है कि यह दोनों intimate हो जाते है सुबा फिर David के पास फिर से Diana आती है यह एक दूसरे को hug करते है अब एक घर आ जाते है अब next scene में हम दिखता है कि David और Diana बैंक के पास आ चुके है वहागा जो imply है अब इन्हें कहे रहा है कि उनको जो land buy करनी थी वो bank ने sell कर दी है यह अपने payment के लिए late हो जुके थे इसलिए land sell हो चुकी है यह बहुत ही चीड़ गए होते है पर इस पर वो कुछ कर भी नहीं सकते है जो सब इनके साथ होआ है इसके बाद David बहुत ही परिशान हो जाता है वो Diana के पास एक matchbox देखता है इस matchbox पर एक cruise का नाम होता है इसे पता नहीं होता कि यह क्या है तो Diana से बोलता है यह हमें इसके बारे में बात करनी चाहिए Diana बोलती है कि अच्छा एड़ा नहीं है हमी सब कुछ भूल जाना चाहिए वो इस matchbox के बारे में पूछता है तो कही थी कि याट का था David को बिलिवने होता कि John उसे याट पर लेकर गया था Diana डेविर उपर चीर गयी होती है कि क्यों वो उसका सामान देख रहा था डेविर को और भी curiosity होती है वो Diana की पूरी पर्स चेक करने लग जाता है यहाँ पर उसे John का का कार्ड मिल जाता है इस वर बहुत ही चीर जाता है Diana किसी को फोन लगा रहे होती पर वो लगता ने डेविर बहाता है तो वो शक लेता है वो John से बात करी होगी वो इस कार्ड के बारे में पूछता है और इन दोनों की यहाँ फाइट हो जाती है Diana को भी जो सब उनके साथ हो रहा है यह गलत लगता है Diana अपने फ्रेंड की मदद लेती है और उनकी प्रॉपरडी किसने बाई की थी इसका वो पता निकालती है उसे लगता है कि अगर उनके फिर से उनकी लैंड मिल गए तो सब कुछ ठीक हो जाएगा जब Diana इसके ओनर का नाम देखती है तो यह John ही होता है यह बहुती चीट गई होती है यह John के पास जाती है John अपने कलिक के साथ लंच कर रहा होता है तो वहाँ वो टेबल पर बहुती तमाशा कर देती है वो John को बाहर लेकर आती है Diana John से कहती है हमारी लैंड तुमने क्यों बाई की John कहता है कि मुझे opportunity दिखिए और यह बाई कर ली John face से उसे यह land वापस नहीं करने वाला होता John उसे proposal देता है वो कहता है कि मेरे लिए तुम काम कर सकती हो Diana के थी है विए तुम्हे हेट करती हो John बोलता है कि मुझे पता है कि तुम मुझे हेट नहीं करती है तुम विश करती हो कि तुम मुझे हेट करो पर तुम कर नहीं सकती है जब Diana घर पर आती है तो David उसे पुछता है कि तुम कहा गई थी Diana पोलती है कि वो John के बास गई थी David पूरी बात भी नहीं सुनता और बहुत ही चीड गया होता है वो उसे अब Diana से बात ही करने होती है कि उस रात क्या क्या होँआ था ये बहुत ही जेलस हो गया होता है तो Diana उसे सब कुछ बता देती है Diana उसे समझाती है उस रात جो सब हुआ इसमें कुछी मीनिंग नहीं था डेविड इस बात को मांनता नहीं वो कहता है कि तुम हमेशा से उससे अट्रैक्टेड थी इससे तंग होकर वहाँ से निकल पड़ता है डेविड अपने लॉयर फ्रेंड के यहां आय हो वता है तो डेयना वहाँ कॉल करती है वो उससे कहती है कि जो सब पैसे है वो डेविड रख सकता है उसे अब इन पेशों के कोई भी जरुवत नहीं है डायना अब घर से निकल जाती है और अलग जगा रहने लग जाती है एक दिन वो अपने जॉब पर होती है और उसका मैनेजर वहाता है वो कहता है कि एक आदमी 10 मिलियन डॉलर्स का हाउस बाय करना चाहता है डायना जब इसे दिखती है तो यह जॉब जान ही होता है वो अपने मैनेजरों को मना करी होती है इसका मैनेजर उसे कहता है कि इसकी कमिशन बहुत ही जाता है तुम्हें इसके बारे में सोचना चाहिए अगर तुम नहीं करना चाहती तो मैं तुम्हें fire कर दूंगा ब, डायाना को जॉन को एक घर दिखाना पड़ता है डायाना जॉन से बूछती है कि पहले तुम खागा जाना चाहते हो तो यह कहता है यह तुमारे साथ पैरे चाहता हो डायना इस पर कुछी भूलती ने उर उसे घर दिखाती है जॉन नेबरूर्ट में होता है तू बहुत बढ़ा सा गदर देखता है डायना करती है कि सेल करने के लिए नहीं होगा जॉन करती है कि हर चीज सेलिंग के लिए होती है यह दोनों पिर अंदर जाते है डायना figure out कर लेती है जॉन को एक ही घर है जॉन को एसे बुचता है तुम्हें क्या लगता है क्या कमी है इस house में डायना कहती है कि इस house में life ही नहीं है यह कहती है कि इसमें कुछ flowers, कुछ dogs, कुछ अच्छा सा furniture यह सब होगा तो इसमें जान आ जाएगी जॉन कहता है कि इस घर को तुम्हारी जरूरत है डायना इसके लिए मना कर देती है वो गहती है कि तुम चीज़ों को collect कर दे हो जॉन कहता है कि सिर्फ कुछी चीज़ों को मैं इसा करता हूँ यानि को डायना को लेकर बहुत ही serious है अब नेकसिन में हम दिखता है कि डेविड अकेला रह रह रहा है एक जगा बर जागर as a architect जॉब भी ले लेता है वहाँ पर और और qualified होता है फिर भी जॉब हो ले लेता है डायना अपने extra time में कुछ लोगों को पढ़ाती है इसके क्लास में जो सब लोग थे इमिग्रेंट से लगरा होते है यह जब पढ़ा रहे होती है तो वहाँ जॉब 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 फिर उससे घर पर लेकर आता है उसने वहाँ डॉक्स वगरा पाय कीए होते है डायना ने जो suggestions दिये थे है यह उसने accept किये है एक room में उससे लेकर जाता है और music चलाता है जॉब जहानव कहता है कि जब मैं young था तो मुज़े एक लड़की बहुत ही पस्न आई थी मैं उसे train station पर मिला था वो भी मुझे देखती थी और मैं भी उसे देखता था पर हम दोनों एक दूसरे को देखकर सर्मा जाते थे मैं train से उत्रा और उसने मुझे बहुत ही बढ़िया smile दी थी मैं उसके पैर में पढ़ गया था मुझे लगा था कि मुझे फिर से train में खुश जाना चाहिए पर मैं लेट हो चुका था मैं पूरे एक वीक तक उसका इंतजार उस station पर करता रहा पर मुझे कभी भी वो दिखी नहीं अब 40 साल गुजर चुके है पर एक भी दिन ऐसा नहीं जाता कि मैंने उसे याद नहीं किया वो कहिता है कि मैं तुमारे साथ ऐसा नहीं होने दे सकता यानि कि उसकी उस लटकी के प्रती जो feelings थी यह feelings डायनों को देखकर भी उसे आती है वो डायना से सच मुछ में बहुत प्यार करता है अब मैं दिखता है डायना और जॉन कपल बन चुके है एक दिन रेस्टोरन में खाना कानी के लिए जा रहे होते है वहाँ डेविड भी होते है डेविड जॉन से कहता है कि हम दोनों को तुम जूदा नहीं कह सकते है हम दोनों इन्विजिबल है तुमने हम दोनों की लाइव बर्बाद कर दी है वो बर्ड का एक्जामपल देता है वो कहता है कि तुम कुकु बर्ड की तरह हो वो अपना नेस्ट छोड़ कर दूसरे की नेस्ट में चला जाता है और वहाँ के सब अंडे विगरा खराब कर देता है तुमने हमारी धुन्या उजार दी है इसके बाद हम देखते हैं एक charity event चल रहा होता है यहाँ पर animal sale हो रहे होते हैं और इसके जो बसब पैसे आएंगे वो animal की care के लिए ही जाएंगे डायनों को हिपो बहुत ही पसन आते थे डेविड को यह चीज़ पता है जब यह auction चल रहा होता है तो डायनों को हिपो पसन है इसलिए जॉन एक किसी भी हालत में लेना चाता है यह जो bet होती है यह 50,000 डॉलर्स तक चली जाती है इसके बाद यह खतम होने वाले होती है पर डेविड वहा जाता है इसके पास जो 1,000,000 डॉलर है इससे वो raise कर देता है अब हिपो को बाय कर लेता है वो जॉन और डायना के टेपल के पास आता है जॉन कहता है तुम दोनों को बात करनी होगी इसलिए वो वहाँ से चला जाता है डेविड डायना से कहता है कि मुझे लगता था कि जो कपल सोते हैं फाइट करते हैं सब जगड़ा वगरा करते हैं पर इसके बाद यह भूल जाते होंगे यह मैं गलत था लोग कुछ भी भूलते नहीं है यह सिर्फ एक दूसरे को फार्ग्यू कर देते हैं हमने यह डील की थी तो मुझे लगाता कि हम यह सब भूल जाएंगे मैं जॉन से बहुत ही अफ्रेट था इसलिए मैं यह सब कर रहा था मुझे लग रहा था कि जॉन तुमारे लिए सही आदमी है मैं तुम्हें कुछ भी नहीं दे सकता इसा मुझे लग रहा था अब मुझे पदा चल चुका है कि ऐसा नहीं होता उसके पास सिर्फ पैसे हैं जादा कुछ उसके पास नहीं है डेविब ने अपने साथ डिवोस पेपर लाय होते हैं उस पर उस साइण कर देता है और वहाँ से चला जाता है जब डायना और जॉन कार में होते है तो डायना जॉन से कहती है कि हमें कुछ बात करने चाहिए जॉन कहता है कि मैं आप बहुत ही खुश हूँ वो अपने ड्राइवर से पुशता है कि क्या तुमने मुझे कभी इतना खुश देखा है ड्राइवर कहता है कि कभी नहीं जॉन कहता है कि तुम सब लड़कियों से बेस्ट हो दायना पुस्ती कि सब लड़किया कौन ये कहता है कि मिलियन डॉलर कलब वो समझाता है कि जो डील दायना को उसने दी थी ये deal उसने बहुत सारी लड़कियों को भी दी थी ये उसे बता रहाता है कि पूरे वर्ल्ड में बहुत सारी लड़किया ऐसी थी इसके बाद वो गाड़ी रोक देता है और डायना कहती है कि अब मुझे जाना है जान का ड्राइवर उसे पूछता है कि तुमने ऐसा क्यों किया ये जो सब वो बोल रहा था ये सब कुछ जूट था जान कहता है कि वो जितना डेविट से पैर करती थी उतना कभी भी मुझे पैर नहीं कर सकती थी जैसा हूं उससे देखती है, वैसा हूं मुझे कभी भी नहीं देखे की इसके बाद हमें देखता है कि David लेक पर होता है और Daya70 भी उसी लेक पर आ जाती है फिर हमें इसे अपनी एक नहीं लाइफ की वह स्टार्ट करना चाती है तो Dayana को डेविट ने जहाब प्रपोस किया था उसे स्पॉर्ट पर रोा थी है डेविट भी यही बेटा हुगा होता है यह फिर से उससे पूछती है क्या मैंने तुमें कभी पताया है कि मैं तुमसे पियार करती हूँ डेविट कहता है कि नहीं यह कहती है कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ डेविड कहता है कि अभी भी यह कहती ही कि हाँ हमेशा के लिए डेविड ने अपनी हाथ में अभी भी रिंग पहने होती है एक दुसरे का हाथ वो हाथों में लेते हैं एक दोनों को फिर से एकसेप्ट कर लेते हैं पूरी लाइफ एक दूसरे के साथ वो बिताने वाले हैं यही मूवी एंड हो जाती है अगर हम मूवी में देखे तो डायाना और डेविड बहुत ही गलत थे इनकी आदतों के बारे में हम सोचे तो एक दोनों बहुत ही बड़े जुवारी थे इन्होंने डिसेट किया था है यह 5000 डॉलर्स की नीचे नहीं जाएंगे फिर भी बेट करना चाते थे यही उनकी गलत आदत इन्हें भारी पड़ी जब जौन ने इन्हें पैसे दी है तो इस पर सोचने लग गए इन्हें पता था कि यह गलत है फिर भी इन्हें लगा कि यह भूल सकते है जिस तरह से इन्हें जुवे में लगता था कि जीच सकते है उसी तरह से यह भी जुवा है ऐसा होने लगा था एक दूसरे के प्रती इनकी फिलिंग्स इस चीज से क्या फरक पर सकता है इसके बारे में कभी इस इनने नहीं सोचा था जुआ खेलना जिस तरह से गलत डिसीजन था ये भी इनका गलत डिसीजन था अगर हम जॉन की बात करें तो ये बहुत ही अकेल आदमी था इसके पास पैसे थे पर इसके लाइफ में कोई भी नहीं था जब डायना ने उससे कसीनों में कहा कि वो सेल में नहीं है तो इसका इगो हड़ हो गया जॉज भी एक जुआ रही था पर ये बहुत ही बड़ा जुआ रही था इसे जो भी चीज अच्छी लगती थी ये उसे पानी ही थी इसने फिर ये घटिया डील देकर इसे पा लिया ये कंडिनुरसली इनके साथ गेम्स खेलता रहा कि डायना उसके वास फिर से वापस आ जाए जॉन को भी सचमुश में डायना से पैर हो गया था पर इसका बेसी गलत था जो फाउंडेशन डेविड और डायना के रिलेशनशिप की थी वो इस दुसरे के साथ हाई स्कूल से पैर करते थे इन दोनों को रिलेशनशिप किसी भी हाल में तूट नहीं सकती थी मुवी के फर्स में डायना ने हमसे कहा है कि अगर आप किसे से पैर करते हो और अगर आपके साथ वो नहीं रहना चाहता तो आपको इसे छोड़ देना चाहिए अगर वो फिर से आपके पास वापस आ जाये तो आपका हो जाता है और अगर नहीं आया तो आपका वो कभी था ही नहीं लास्ट में जॉन को रियलाइज हो गया कि डायना उसे उस तरह से प्यार कर ही नहीं सकती जिस तरह से डायना बिलीव करती थी उसी तरह से एक दूसरे को इन दोनों ने पार लिया है अब इनकी रिलेशनशिप पहले से और भी स्ट्रॉंग हो चुकी है आप अपनी रिलेशनशिप को इस तरह से ग्रैंटर नहीं ले सकते आपकी जो रिलेशनशिप है यह बहुत भी ब्यूटिफुल है कितने भी पैसे आपके पास आगे पर फिर भी आप इसको बेच नहीं सकते पैसे आपको खुश तो रख सकते है पर आपके पास अगर आपके चाहने वाले नहीं हो तो इसका कोई भी मीनिंग नहीं है आपको हमेश आपने अंदर हुआट मैसूस होती रहती है एक थौटफुल मैसेज के साथ यह मूवी एंड हो जाती है अगर आप कोई वीडियो अच्छा लगाओगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा बहुत सारी ऐसी मूवी लेकर आता है तो तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राब कर दीजे और बेल नोटिफिशन आइकोन दबाना में मत भूलिया हम फिर से मिलेंगे और एक नहीं मूवी के साथ तब तक के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिया